गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं बना रही हूँ lauki की tasty sabji, जो बनाने में बहुत आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा tasty है। आप इस तरह से बनाएंगे तो सब लोग मांग मांग कर खाएंगे। मैं इसे बहुत simple tarike से और बहुत कम मसालों से बनाऊंगी। तो चलिए फिर बनाते हैं फटाफट lauki ki sabji। देखिए गाइस, ये मैंने एक किलो lauki ले ली है, लेकिन आप जब भी lauki लें तो lauki कच्ची होनी चाहिए, क्योंकि अगर ज़रा सी भी lauki पक्की होगी तो उसमें टेस्ट नहीं आएगा। और lauki ताज़ी होनी चाहिए। अगर आप इसे दो दिन के लिए रख देते हैं तो इसके बीज पक जाएंगे, इसलिए lauki हमेशा ताज़ी लेकर बनाएं। अब हम इसे दोनों साइड से काट लेते हैं। इसके बाद मैं इसे छील लेती हूँ। मैं इसी वाले चाकू से इसे छीलूँगी। ऐसे करके हमें छीलना है पूरी lauki को। अगर हम ऐसे करके छीलेंगे इसे, ऐसे छीलने पर lauki ki sabji जब हम बनाएंगे तो इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। हम पूरी lauki को छील लेते हैं। देखिए हमने पूरी lauki को छील लिया है। इसके बाद हम इसे काट लेते हैं। ये मैंने एक बर्तन ले लिया है, इसमें मैं इसे काट लूँगी। मैं इसे छोटे-छोटे पीस में काटूँगी, बहुत छोटे-छोटे पीस करूँगी मैं इसके, तब मैं इसे काट लूँगी। पहले हमने बीच के दो भाग कर लिए हैं, इसके बीच में से काट लिया है। फिर इसके हम साइड से इस तरह से छोटे-छोटे पीस में काट लेंगे। गाइस, इस तरह से आप एक बार lauki ki sabji ज़रूर बनाइएगा। देखिए ये हमने सारी lauki को काट लिया है। इसके बाद हम इसे धो लेते हैं। तीन चार बार मैं इसे पानी से अच्छी तरह से धो लिया है। अब हम इस हम सब्जी को बनाते हैं। सब्जी बनाने के लिए मैं आज कुकर में सब्जी नहीं बनाऊंगी, मैं कढ़ाई में सब्जी बनाऊंगी। इसके बाद हम गैस पे कढ़ाई रख देंगे और मैं इसमें देसी घी डालूंगी। दो चम्मच मैं इसमें देसी घी डालूंगी। आप इसे किसी भी तेल में बना सकते हैं। घी हो गया है। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं एक चुटकी हींग। हींग से lauki ki sabji में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और आधी चम्मच हम इसमें डालेंगे जीरा। इसके बाद आप चाहें तो इसमें प्याज भी डाल सकते हैं, प्याज को भून सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें प्याज नहीं डाली है। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी टमाटर। ये दो टमाटर मैंने कट कर लिए हैं और दो हरी मिर्च को काट लिया है, रफली चॉप कर लिया है इनको। इसके बाद हम दो मिनट तक टमाटर और हरी मिर्च को भून लेंगे। गैस का फ्लेम इस समय मीडियम रखिएगा, हाई मत करिएगा, नहीं तो टमाटर जल जाएंगे। टमाटर जल्दी से soft हो जाएं इसलिए मैं इसमें सबसे पहले डालूंगी नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। सबसे पहले हम इसमें नमक डाल देते हैं।
इसके बाद हम इसको भून लेते हैं। हम इसी तरह से इसे चलाते हुए भूनते रहेंगे मीडियम फ्लेम पर ही। और दो तीन मिनट में टमाटर हमारे soft हो जाएँगे। देखिए दो तीन मिनट हो गई हैं और टमाटर soft हो गए हैं। इस हम इसे बहुत कम मसालों से बना रहे हैं, इसलिए मैं इसमें ज़्यादा मसाले नहीं डालूँगी। इसके बाद मैं इसमें डालूँगी दो चम्मच धनिया पाउडर। बस दो चम्मच ही धनिया पाउडर डालना है। और आधी चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हमने दो हरी मिर्च भी डाली है, इसलिए मैं इसमें आधी चम्मच ही लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। और इसके बाद दो चम्मच हमने इसमें पानी डाल दिया है। पानी डालने के बाद हम मसालों को अच्छी तरह से भून लेंगे। तब तक हम इसे भूनते रहेंगे मसालों को, जब तक इसमें से घी नहीं छोड़ देंगे मसाले। देखिए दो तीन मिनट में ही मसालों ने घी छोड़ना शुरू कर दिया है। सिर्फ़ दो तीन मिनट में ही मसालों ने घी छोड़ दिया है। आप जब भी lauki ki sabji बनाएँ तो उसमें बहुत कम मसाले डालें, क्योंकि कम मसाले डालेंगे तभी lauki का उसमें टेस्ट आएगा। और lauki ki sabji में पानी नहीं डालिएगा, क्योंकि पानी lauki अपने आप ही छोड़ती है। इसके बाद हम इसमें lauki डाल देते हैं। lauki को डालने के बाद हम इसे मिक्स कर लेते हैं। थोड़ी थोड़ी lauki हम डालते रहेंगे और इसमें मिक्स करते रहेंगे। इसे इसके बाद हम और जो lauki हमारी बची हुई है वो भी इसमें डाल देते हैं। इसके बाद हम इसे दो तीन मिनट तक इसी तरह से भून लेते हैं, क्योंकि हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, इसलिए हम इसे पहले भून लेते हैं। ऐसे भूनने से lauki ki sabji में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आप एक बार इसे ज़रूर इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। lauki को भूनते हुए दो मिनट हो गई है। इसके बाद हम इसे दस मिनट के लिए ढक कर रख देते हैं, लेकिन लो फ्लेम पर ही रखिएगा, हाई फ्लेम पर नहीं रखिएगा। दस मिनट हो गई हैं lauki ki sabji को। अब इसके बाद हम इसे चेक करते हैं। हमने इसे एक बार बीच में भी चेक करा था। अब हम इसी तरह से इसे दो मिनट तक भूनेंगे। जो भी इसमें थोड़ा बहुत पानी होगा वो सुखा लेंगे बिल्कुल, क्योंकि हम सूखी lauki ki sabji बना रहे हैं। देखिए दो मिनट हो गई हैं इसे भूनते हुए और हमारी lauki ki sabji soft हो गई है बिल्कुल। अब इसके बाद हम इस ऊपर से डाल देते हैं हरा धनिया। इसमें हरे धनिए का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसके बाद हम इसको मिक्स कर देते हैं।
लौकी में बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और दो मिनट तक इसी तरह से हम इसे भून लेते हैं। चलिए फिर हम इसे सर्व करते हैं। देखिए हमारी लौकी की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। चलिए फिर मिलते हैं दूसरी वीडियो पर, तब तक के लिए नमस्कार।